यहाँ पे ना काउंसिल वाले को मतलब है, ठीक है, कि तू तेरा कोर्स कैसा है, क्या चल रहा है, क्योंकि उनको कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। उनको तो अपना जो है कॉलेज देखना है, और कॉलेज भी कहते हैं, बहुत लोग बोलते हैं अरे भाई कोई स्कोप नहीं है भाई, बहुत लोग कहते हैं भाई बहुत स्कोप है, कुछ लोग कहते हैं कि भाई भाई मत करना, ठीक है। हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी का? I hope आप लोग बढ़िया होंगे। और आज जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, और ये रहा मेरा part-4 ने पहले एक वीडियो में इंट्रोडक्शन के बारे में जाना, फिर जो है कोर्सेज के बारे में जाना, फिर क्या है उसको चूज कैसे करना है, ये सीरीज आपकी चल रही है। पहले हम लोगों ने डिप्लोमा के बारे में देखा, फिर हम लोगों ने बैचलर ऑफ pharmacy के बारे में देखा। आज जो है मेरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होने वाला है वो है आपका Doctor of Pharmacy के बारे में। आपने बहुत सारे लोगों से बहुत बातें सुनी होंगी, बहुत सारे वीडियो देखे होंगे और बहुत सारी चीज़ें सुनी होंगी, ये यार इसमें ये कमियां हैं, इसमें ये अच्छाइयाँ हैं, इसका प्रीफिक्स मिलता है, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिली होंगी। और आप रियल में जो है होपलेस भी होंगे होंगे और एक्साइटेड भी होंगे इस फील्ड को जानने के लिए कि आखिर इसमें है क्या, ठीक है। तो इसमें है क्या, इसमें क्या लोग देखना चाहते हैं, क्या चीज़ इसमें देखने को मिलता है, ठीक है। बहुत लोग जो होते हैं इसको सीरियस होकर बताते हैं, बहुत लोग बोलते हैं अरे भाई कोई स्कोप नहीं है भाई, बहुत लोग कहते हैं भाई बहुत स्कोप है, कुछ लोग कहते हैं कि भाई भाई मत करना, ठीक है। कुछ आपके जो टीचर होंगे एम फार्म के, जो एम जो आपके एम फार्म किए हुए टीचर्स होंगे वो बहुत ही ज़्यादा निगेटिव पॉइंट बताते होंगे, भाई ये तो ऐसे ही होते हैं नल्ले नल्ले जब, ठीक है। तो सभी चीज़ें हैं। फिर आपके ही फील्ड के लोग जो है इस कोर्स को बेकार बताते हैं, दूसरे फील्ड के लोग क्या बताएंगे, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। तो आप 10+2 के हैं तो उसके अकॉर्डिंग मैं वीडियो बनाऊंगा, हाँ, उसी के सोच का मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। कोई भी मैं हाई फाई लेके नहीं जाऊंगा क्योंकि आपके अकॉर्डिंग ये वीडियो बनने वाला है। तो प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करना ना भूलें, जिसके कारण आने वाली आपको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए और शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इसके लिए कि part-4 में Doctor of Pharmacy के लिए क्या है, और बाकी जो वीडियो है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप वहां पर देख सकते हैं या आई बटन में आपको शो कर रहा होगा। तो देखो बच्चों, पहले हम लोगों ने बताया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में बताया आपको, फिर ministry of health family welfare के बारे में बताया, ठीक है। इसके द्वारा ही जो होती है डिफरेंट डिफरेंट जो होती है बॉडी होती है, काउंसिल्स होती हैं, जो कि उस कोर्स को रेगुलेट करती हैं, चलाती हैं। तो उसी में जो आता है आपका pharmacy council of India होता है, पीसीआई होता है, ठीक है, और एनएमसी होता है, ठीक है। मैंने हमेशा कहा है कि मैं इससे तुलना जरूर करूंगा INC nursing council of India जो क्या इंडियन नर्सिंग काउंसिल है, फिर भी है डीसीआई, ठीक है। इन सबसे तुलना करते हुए चलूंगा, ठीक है। एक चीज मैं बता दूं बच्चों कि ये सारी मॉडर्न मेडिसिन है, मतलब कि एलोपैथिक साइंस है, जो आप अंग्रेजी दवाई खाना का नाम सुने होंगे, अंग्रेजी दवाई खाना कैसा है ओ भाई <laughs> तो अंग्रेजी दवाई खाना तो अजीब लगता है, पर इंडिया में जो है उसका नाम जो है यही रखते हैं, कुछ पता नहीं कैसे लोग, मैं उनको नहीं बोलना चाहूँगा ना कमेंट करना चाहूँगा, पर वो नाम ऐसा ही रखते हैं। अब उनका क्या स्टैंडर्ड है मैं खुद नहीं जानता, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर जो है हम लोग अंग्रेजी दवाई खाना ना सुनते हुए pharmacy बोलेंगे, और वो जो होती है फार्मास्यूटिकल साइंस होती है। तो इसमें देखिए पहली बात तो है पीसीआई के बारे में कि आखिर ये है क्या, ठीक है, इसमें क्या चीज़ देखने को मिल रहा है था, तो मैंने सब चीज़ आपको बताई, धीरे धीरे इंट्रोडक्शन करके सब चीज़ आपको बता दिया है मैंने, ठीक है। आपने वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। अब आज जो हम बात करेंगे Doctor of pharmacy के बारे में, Doctor of pharmacy के बारे में, Doctor of pharmacy के बारे में, ठीक है। देखिए ये कोर्स जो है टेन प्लस टू और मैथ के हो या बायो के, ये दोनों ही लोग ये कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है कि दोनों में से कोई नहीं कर सकता, ऐसा कुछ नहीं है, ये दोनों ही ये कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। पर मैं आपकी आपको इसके बारे में बताऊंगा क्या दिक्कत क्या है तब, ठीक है। ये दोनों ही कोर्स कर सकते हैं। तो ये दोनों ही कोर्स जो होती है, क्या नाम है कि ये दोनों ब्रांच के लोग आते हैं, चाहे आप जेई की तैयारी करते हो या नीट की तैयारी करते हो। यदि बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाता है तो उनकी प्रायोरिटी ये रहती है कि यह Pharm D कोर्स कर लिया जाए, ठीक है। अब देखिए Pharm D कोर्स का जो है ये डी में जाएगा। कुछ लोग जो होते हैं डी इधर लगा देते हैं। अभी भी बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जो इस कोर्स में डी पीछे लगा देते हैं। आप कभी कभी जाएंगे तो डी कहेंगे अरे Pharm D नहीं, नहीं डी आपने उल्टा लगा, वो आपको समझाने लगते हैं कि डी आपने उल्टा लगा दिया है। तो डी देखिए डी इधर नहीं होगा, ये डिप्लोमा बन जाता है, डी इसका आगे रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको क्या देखने को मिलता है, तो हम पहले की बात ही जिसमें हमने पहले पिछले वीडियो में बताया था एडवांटेज डिसएडवांटेज, यहाँ पे भी वही चीज़ लेके चलेंगे और आपको वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पर एक एक करके बताएंगे। पहले हम एडवांटेज की ओर जाते हैं, उसके बाद हम डिसएडवांटेज की ओर जाएंगे, ठीक है, लूपहोल की बातें भी करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं एडवांटेज के बारे में, ठीक है। एडवांटेज तो पहला इस कोर्स का करने का यह है कि एक सिक्स ईयर एक लॉन्ग ड्यूरेशन कोर्स होता है, ठीक है, जिसमें पाँच साल की पढ़ाई होती है आपकी, फाइव ईयर की पढ़ाई होती है आपकी, और वन ईयर की इंटर्नशिप देखने को मिल जाती है। जिस प्रकार एमबीबीएस में भी साफ साफ ऐसा ही आपको देखने को मिलता है, पर उसमें जो पढ़ाई होती है 5.5 ईयर या 5.2 ईयर्स की होती है, मतलब पाँच साल दो महीने या पाँच साल पाँच महीने या छः महीने की होती है, ठीक है। उनका कोर्स जो है चेंज होता रहता है, उनका ड्यूरेशन भी चेंज होता रहता है। ज़्यादातर देखा गया अब दो हज़ार बाईस में चेंजिंग हुई, दो हज़ार उन्नीस पहले भी चेंजिंग हो चुकी है, तो बहुत सारी उनमें चेंजिंग अपडेट होते रहते हैं। पर ये कोर्स जो है धरा का धरा और सही पड़ा हुआ है। यहाँ पे ना काउंसिल वाले को मतलब है, ठीक है, कि तू तेरा कोर्स कैसा है, क्या चल रहा है, क्योंकि उनको कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। उनको तो अपना जो है कॉलेज देखना है और कॉलेज भी क्या देखना है, घंटा देखना है। तो ये सब सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो इनका कोर्स दो हज़ार आठ से चला आ रहा है, ठीक है।
ना चेंजिंग हुई है ना वो हुई है, कुछ बदलाव नहीं हुआ, कांस्टेंट वही चला आ रहा है जो बन गया, ठीक है। अब पता नहीं कब तक चलेगा। जिस प्रकार डी फार्म का कोर्स जो है 1991 में बना था, उसके बाद 30 साल बाद चेंजिंग हुई, 2020 में एजुकेशन रेगुलेशन एक्ट आया, तो वो भी चेंज नहीं होता। इतना पुराना कोर्स जो था वही पुरानी चीज़ें, क्या नया रिसर्च नहीं होगा, क्या कोई नया अपडेट नहीं होगा? आप वही चीज़ बार बार पढ़ा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ही गड़बड़ थी है। अब यही कोर्स इसमें है, अब देखिए इसमें क्या चेंजिंग होती है भविष्य में, वो बात की बात है, अभी तो फिलहाल यही आपको देखने को मिलता है। पर इसमें जो है 2019 में चेंजिंग हो चुकी, 2022 में चेंजिंग हो चुकी, 2023 में भी कुछ अपडेट हुए हैं इस, इस कोर्स में, ठीक है। तो इस कोर्स में ये बात देखने को मिल जाती है। फिर ये जो है एक डॉक्टर लेवल का कोर्स होता है। पहला आपको एडवांटेज में बताया कि लॉन्ग ड्यूरेशन का है, इसमें फ़ायदा क्या मिलेगा आपको? फ़ायदा ये मिलता है ना कि आप रिकॉग्नाइज होते हैं समाज में, रिकॉग्नाइज किए जाते हैं कि आपने बहुत बड़ा कोर्स करके आया है, कुछ आप कुछ नहीं तो कुछ फाड़ के आए हो, इतना लंबा कोर्स जो है अपने आप में ही फड़ा हुआ होता है, ठीक है। फिर दूसरी बात इस कोर्स में ये होती है कि आप जो है इसमें रिसर्च की बातें सोचते हो, रिसर्च सिखाया जाता है आपको। जब फिफ्थ ईयर में होते हो तो रिसर्च आर्टिकल्स होती हैं, वो सब लिखवाए जाते हैं आपसे, केस स्टडी करवाया जाता है, ठीक है। प्लस आपको जो है इसमें हॉस्पिटल का जो एक्सपोजर मिलता है, ठीक है, अच्छा खासा, जो कि सेकेंड ईयर से स्टार्ट हो जाता है, सेकेंड ईयर से, ठीक है, ठीक है। ये तो मैं आपको समझने के लिए बताया था सेकेंड ईयर, तो ये एडवांटेज आपको मिलता है, तो जिसके कारण आपको और एक्सपीरियंस होता है इस फील्ड को लेकर। फिर तीसरा ये है कि ये एक पीजी कोर्स है इंडिया में, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स है। इसके बाद आप डायरेक्ट जो है पीएचडी के लिए नॉमिनेट हो जाते हो, मतलब एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। आपको कोई भी दूसरा पीजी कोर्स करने की कोई जरूरत नहीं है, अब यही पीजी कोर्स है अपने आप में, ठीक है, 6 ईयर का लॉन्ग ड्यूरेशन कोर्स है, तो आप पीएचडी के लिए नॉमिनेट हो जाते हो, मतलब करने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। फिर चौथा जो है इसमें, इसमें इससे पावर मिलती है डॉक्टर प्रीफिक्स की, ठीक है, जिसमें आप डॉक्टर जो है अपने नाम के आगे लगा सकते हो, पूरा वैलिड है यहाँ पर। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह बन जाती है इस कोर्स को लेकर, बहुत सारे लोग जो है यही सोच के इस फील्ड के अंदर आते हैं। फिर पांचवा इस कोर्स में क्या है, इस कोर्स में पांचवा ये है कि हॉस्पिटल में, pharmacy में, ठीक है, pharmacy में, ठीक है, फार्मास्यूटिकल साइंस में सबसे, ठीक है, सबसे हाई डिग्री क्लिनिकल की, ठीक है, मतलब कि आपके हेल्थ की सबसे बड़ी डिग्री ये मानी जाती है Pharm D, ठीक है, मतलब कि आपको इससे बड़ी कोई डिग्री है ही नहीं। एम फार्म जो है इंडस्ट्रियल बेस्ड कोर्स होता है, वहाँ पे वो सबसे बड़ी डिग्री हो सकती है, पर यहाँ पर जो है हॉस्पिटल की सबसे बड़ी डिग्री होती है। इसके बाद fellowship प्रोग्राम हॉस्पिटल चलाती है, वो बस Pharm D को ही देती है वो fellowship, और किसी को नहीं देती है, ठीक है। कुछ हॉस्पिटल pharmacy प्रैक्टिस वालों को भी देती है एम फार्म के, पर वहाँ पर बहुत रेयर है, यहाँ पर Pharm D को ही वो रिकॉग्नाइज करती है उनके हॉस्पिटल एक्सपोजर के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ा रीजन और है, ठीक है। तो मैंने पांच आपको ऐसी बड़ी बड़ी बातें बताई जो इनमें एडवांटेज आपको देखने को मिलता है, ठीक है। फिर छठवां जो ये होता है ना कि pharmacy फील्ड में जितने भी लोग होते हैं ना, हाँ, जो एम फार्म कर रहे हैं, चाहे सुटिक से हो, गोनोसी से हो, कोलोजी से हो, बहुत सारी ब्रांचेज जो होती हैं, 12 ब्रांचेज होती हैं, मोस्टली 9 ब्रांचेज जो इंडिया में रन की जाती हैं, बहुत ही रैपिडली, मतलब बहुत ही ज़्यादा एक्सपोजर मिलता है।
तो उसमें जो है वो नॉन क्लिनिकल होते हैं। क्या होते हैं? नॉन क्लिनिकल होते हैं, नॉन क्लिनिकल, ठीक है, मतलब कि उनको क्लिनिकल नॉलेज नहीं हो है, उनको नॉन क्लिनिकल में रखा जाता है। पर इनके साथ ऐसा नहीं है, ये क्लिनिकल माने जाते हैं, ठीक है, क्लिनिकल नॉलेज वाले पर्सन है, ठीक है, जो डायरेक्ट पेशेंट से एक्सपोजर करते हैं, इसी कारण इनको क्लिनिकल pharmacist बोला जाता है, ठीक है। पीसीआई के द्वारा इनको क्या बोला जाता है, सिक्स यहाँ लिख देता हूँ, six number clinical pharmacist, clinical pharmacist. और इसकी वैकेंसियाँ जो होती हैं अभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में एक दो जगह आई हैं, नाम भी मैं बताता हूँ, मेलबर्न कैंसर इंस्टीट्यूट, वहाँ पर ये, ये वैकेंसी आई थी, सीएमसी वेल्लोर में भी आ चुकी है, जो कि एक ट्रस्ट है, प्राइवेट का है। और क्या कहते हैं कि पर मेलबर्न जो कैंसर इंस्टीट्यूट है वो गवर्नमेंटेड है, वहाँ पर ये वैकेंसी आ चुकी है क्लिनिकल pharmacist की, ठीक है। पर इनके, इनका ऐसा नहीं है, कोई इनका कोई ऐसा नाम नहीं, ये pharmacist ही होते हैं, कोई जो ऑफिशियल कोई रिकॉग्नाइज नहीं है कि इनको स्पेशल कैटेगरी किया गया है कि भाई अब ये pharmacist हो, नहीं, ठीक है, क्लिनिकल pharmacist जो है नहीं बोला जाता है। सात, सातवां ये है कि इन द फ्यूचर इनका रजिस्टर जो है, रजिस्ट्रेशन जो है रजिस्टर्ड क्लिनिकल pharmacy प्रैक्टिशनर्स नाम से होगा, रजिस्टर्ड pharmacy प्रैक्टिशनर, ठीक है, रजिस्टर्ड pharmacy प्रैक्टिशनर, ठीक है, ये इनको अलग एक नाम देगा, अलग पहचान देगा इसके कारण, ठीक है। तो ये देखना है कि ये चीज़ दावा जो है अभी ये पीसीआई क्लियर करती है कि नहीं करती है, ये फ्यूचर है, ठीक है, पर इस पर काम चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है इस फील्ड में, ठीक है। तो आपको क्या कहते हैं कि ये सारी चीज़ें अच्छी भी लग रही होंगी और देखने में बढ़िया चीज़ लग रही होंगी। और फिर आठवीं ये होती है कि जितने भी फिजिशियन होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, ये इनको जो है ड्यूटी डॉक्टर की जॉब देते हैं, ड्यूटी डॉक्टर, ठीक है, मतलब कि अपना असिस्टेंट, ठीक है। जब वो नहीं होंगे तो वहां पर जो है ये पूरी तरीके से वैलिड रूप से जो है ड्यूटी डॉक्टर का निभाते हैं। आज भी हॉस्पिटल में आप जाइएगा तो दूसरे ब्रांचेस के जैसे बीएमएस हो गया, बीएचएमएस हो गया, ठीक है, वो जो होते हैं duty doctor, medical officer, duty medical officer की जॉब करते हैं, तो वहां पर इनको ये ड्यूटी डॉक्टर या डीएमओ, ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर की जॉब आसानी से मिल जाती है। ये सबसे बड़ा इनके लिए पॉजिटिव पॉइंट रहता है। पर सैलरी, ठीक है, उसमें सैलरी भी ठीक ठाक ये दे देते हैं, 25-30 स्टार्ट कर देते हैं, कहीं कहीं 20 भी स्टार्ट होती है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर एक्सपीरियंस और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर नौवां है कि क्लिनिकल फार्माकोलॉजिस्ट की इनकी जॉब हो जाती है जब ये क्लिनिकल pharmacy से प्रोग्रेस करके क्लिनिकल फार्माकोलॉजिस्ट बन जाते हैं, जी, ठीक है। फिर आठ दसवां आपको देखने मिलता है, जैसे कि टाटा में अभी जॉब आती है, वहाँ पर जो है आपको ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट में जो है जॉब देखने को मिलती है, जहाँ पे आपको एमडी फार्माकोलॉजी के इक्विवेलेंट किया जाता है, फार्माकोलॉजी के इक्विवेलेंट Pharm D को किया जाता है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी इनकी प्लस पॉइंट बन जाती है, जो डॉक्टर ऑफ मेडिसिन एमडी और डॉक्टर ऑफ pharmacy, ठीक है। तो इन दोनों में बेसिक बहुत सारी डिफरेंस होती है, वो अलग में बात है, बहुत बड़ी टॉपिक है, मैं कभी इस पर बनाऊंगा वीडियो। तो आपको ये सारी एडवांटेज जो है दिख रही होगी कि मैंने जो आपको व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाई है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको अच्छी भी लग रही होंगी। देखिए इनकी डिसएडवांटेज की बात की जाए इस कोर्स की, ठीक है, डिसएडवांटेज की बात की जाए, क्या क्या इस फील्ड, इस कोर्स का डिसएडवांटेज है इस फील्ड में। पहली बात तो पहली बात तो ये है कि इस फील्ड में जो एम फॉर्म कर चुके लोग हैं, ठीक है, और क्या कहते हैं एम फॉर्म कर चुके लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, जैसे कि प्रोफेसर्स हो गए हैं, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर्स हो गए हैं, ठीक है, एसोसिएट प्रोफेसर्स हो गए हैं, ये खुद इस कोर्स को रिकॉग्नाइज ठीक से नहीं करते हैं, ठीक है, ये खुद इस कोर्स को इग्नोर करते हैं क्योंकि उनके पास ही लैक ऑफ नॉलेज है इस कोर्स को लेकर, ठीक है। मैंने बहुत सारे ऐसे प्रोफेसर से बात की है जिनको इस कोर्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है। अब ये बताइए, जब उनको खुद इस कोर्स के बारे में नॉलेज नहीं है तो दूसरों को कितना ये नॉलेज देंगे और दूसरों को कितना ये बताएंगे, ठीक है। सबसे बड़ा ड्रॉबैक इस कोर्स का ये है, ठीक है। फिर क्या कहते हैं कि इस कोर्स में जो पीसीआई है, आपकी pharmacy council of India है, ठीक है, इससे पहले जो थे डॉक्टर बी सुरेश इसके प्रेसिडेंट थे, ठीक है, इसके मालिक थे पीसीआई के। उनके रुकना, उनके रिजाइन होने के बाद जो है, जब अब प्रेसिडेंट जो बने हैं, तो अब मुझे उनके बारे में ज़्यादा तो नहीं पता है, पर वो क्या इस Pharm D कोर्स को कितना जानते हैं, कितना दिल से पहचानते हैं, ठीक है, सबसे बड़ा ये चैलेंज है। और उनके जो मेंबर बैठते हैं वो कितना अच्छे से जानते हैं, ठीक है। और फिर दूसरी बात ये आती है कि पीसीआई के बोर्ड मीटिंग में कोई भी Pharm D का बंदा नहीं बैठता है जो उनको जो बेसिक लेवल पे बता पाए कि Pharm D में आखिर आपको करना क्या है, इस कोर्स को रिलेटेड डिसीजन क्या लेनी होगी, आपको इसमें बदलाव क्या करने होंगे, हॉस्पिटल की रिक्वायरमेंट क्या है अभी कि आप इस कोर्स में चेंजिंग करके इसको अपडेट किया जा सके, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो देखने को मिल जाती हैं, इस कारण जो है इस कोर्स का सबसे बड़ा ड्रॉबैक बन जाता है। ये बिग ड्रॉबैक है जो कि बहुत लोग नहीं जानते हैं और इस कारण इस कोर्स को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं बहुत लोग, ठीक है। दूसरा इस कोर्स की कमियां क्या हैं? दूसरा ये है कि कम्युनिटी pharmacy, ठीक है, कम्युनिटी pharmacy में आप फॉरेन में जाएंगे तो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बी फॉर्म या एम फॉर्म या कहते हैं Pharm D देखने को मिलता है, पर यहाँ पर जो है डिप्लोमा लेवल पे भी जो है pharmacy में आप जो है एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। अब क्या है कि फॉरेन कंट्रियों में आप जाओगे तो वहाँ पर जो है कम्युनिटी pharmacy में आसानी से जॉब मिल जाती है, वहाँ पे स्कोप बहुत ज़्यादा होता है। पर यहाँ पर जो है पहले ही से जो ऑलरेडी pharmacist हमारे पास रजिस्टर्ड pharmacist हैं, तो फिर यहाँ पर कम्युनिटी pharmacy में इनके स्कोप की बात ही ना की जाए तो बढ़िया होगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास जो है बी फॉर्म डी फॉर्म जैसे pharmacist अवेलेबल है, तो कम्युनिटी pharmacist में इनका क्या स्कोप होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम बात करेंगे, यहाँ पे स्कोप ये हो सकता है कि आप जो है कोई प्रिस्क्रिप्शन प्रिस्क्रिप्शनल राइट या माइनर एलिमेंट, ठीक है, माइनर एलिमेंट कोई भी तेरह चौदह डिजीज देकर इनको इसके स्कोप को बढ़ा सकते हैं कम्युनिटी pharmacy में, और इनको अलग डॉक्टर के रूप में रिकॉग्नाइज किया जाएगा। नहीं तो फिर बात क्या होगी इन तीनों में, बस आप डॉक्टर प्रीफिक्स लेके ही घूमते रह जाओगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ा ड्रॉबैक यहाँ पर कम्युनिटी pharmacist का होता है। हॉस्पिटल pharmacist की भी बात करें तो यही दिक्कत है, ठीक है, सेम टू सेम। आप देखिए तीसरा, हॉस्पिटल में जो जो काम करते हैं pharmacy में उनको हॉस्पिटल pharmacist कहा जाता है।
फिर तीसरी दिक्कत क्या है, डॉक्टर प्रीफिक्स का होना। डॉक्टर प्रीफिक्स का होना ठीक है, एक अपने आप में पावर हो सकती है, अपॉर्चुनिटी हो सकती है, ठीक है, रिकॉग्नाइज किया जा सकता है समाज में। पर क्या आप वही चीज़ है कि हाथी के दांत दिखाने के कुछ और काम और खाने के कुछ और है। यहाँ पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा लगता है। तो क्या यहाँ पर डॉक्टर प्रीफिक्स एक ट्रैपिंग वर्ड नहीं बन जाता है बच्चों को अपने अट्रैक्ट करने का? पर जब बच्चे इसके अंदर आते हैं तो पाते हैं कि इसके अंदर कुछ नहीं है। क्यों? देखिए, कभी भी ना आपको कोई भी चीज़ पावर मिलती है ना, तो उसको जो है उसकी वैल्यू होनी चाहिए, उसको जो है उसके अंदर कुछ होनी चाहिए जिसके कारण आपको रिकॉग्नाइज किया जा सकते। देखिए पीएचडी, देखिए हमारे देश में ना दो तरह के लोग हैं जो डॉक्टर प्रीफिक्स मिलती है। एक होते हैं क्लिनिशियन, ठीक है, और एक होते हैं पीएचडी होल्डर्स, ठीक है, पीएचडी होल्डर ये होते हैं नॉन क्लिनिशियन, ठीक है। और जब डॉक्टर, डॉक्टर की जब शुरुआत हुई थी, डॉक्टर एक प्रीफिक्स देना शुरू किया गया डॉक्टर की आप डॉक्टर हो, वो पीएचडी को सबसे पहले देना शुरू किया गया था कि पीएचडी वालों को कि आप डॉक्टर हो। उसके बाद जो है धीरे धीरे इसको क्लिनिशियन लोग ने अडॉप्ट कर लिया, मतलब कि मेडिकल फैकल्टी ने अडॉप्ट कर लिया। तो उसके बाद क्लिनिशियन बोलने जाने लगा। तो क्लिनिशियन का क्या मतलब था कि आप जो है क्या कहते हैं यहाँ पे अब लोग जो है पीएचडी से अधिक कम और क्या नाम है डॉक्टर, क्योंकि ये जो एलोपैथिक साइंस के जो एमबीबीएस होल्डर्स होते हैं ना, हाँ, इनका शो ऑफ बहुत ज़्यादा है। शो ऑफ मतलब समझते हैं, शो ऑफ मतलब इन द सेंस आप पॉजिटिव व्यू में लेके जाइए। शो ऑफ मतलब होता है कि आप देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि एक जो है आपका क्या नाम है कि एडमिनिस्ट्रेशन है, मतलब आईएएस पीसीएस अधिकारी है, ठीक है, जो कि यूपीएससी के एग्जाम देता है। एक एनडीए भी होता है, ठीक है, और भी सब बहुत सारे एग्जाम होते होंगे सेना का, उसमें भी रैंकिंग के अधिकारी होते हैं, ठीक है। तो आप कितने लेफ्टिनेंट ल्यूटेनेंट्स को जानते हैं, लेफ्टिनेंट हम लोग बोल देते हैं, लेफ्टिनेंट्स होता है, आखिर कितने कर्नल्स को जानते हैं आप लोग, ठीक है, कितने आप जो है आ, क्या नाम है सेना के जो है बड़े बड़े ऑफिसर को जानते हो, नहीं जानते होगे, क्योंकि हमारे समाज के बीच में उतने नहीं रहते हैं, ठीक है, उतने समाज के बीच में नहीं रहते हैं, जिसके कारण इनको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है और इनको पहचाना भी नहीं जाता है, ना इनके हमको नाम जानते हैं। टीवी में कभी कभार आ गए तो हम क्या जान जाते हैं कि मेजर गौरव हैं, ठीक है, ये हैं, पर ऐसे हम लोग उनका पर्टिकुलर नाम नहीं जानते। पर वही हम देखें तो आईएएस के नाम हमेशा जो है आपके छपते रहते हैं पेपरों में, ठीक है, ये आईएएस का यहाँ ट्रांसफर हुआ, आप अपने जिले के आईएएस के नाम जरूर जानते होंगे, क्योंकि पब्लिक सर्वेंट जॉब है, ठीक है, पब्लिक के बीच में उसे ही कुछ ऐसा ही ये होती है। तो ये पीएचडी होल्डर्स जो होते हैं पब्लिक सर्वेंट होते नहीं है, ये या तो प्रोफेसर्स होते हैं, ठीक है, या तो साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, या तो जो है आपका किसी भी बड़े पद पर होते हैं जिसको हम लोग जानते ही नहीं है। तो नॉन क्लिनिशियन होते हैं, इनका जॉब जो होता है पर्दे के पीछे होता है, पर बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। इनका जो होता है पर्दे के आगे इनका जॉब होता है, जस्ट लाइक ये प्रोड्यूसर हो गया तो ये हीरो हो गए, ठीक है, तो हीरो को सब लोग जानते हैं, फिर हीरो जाके बाद में प्रोड्यूसर ही बन जाता है, पर प्रोड्यूसर हीरो कभी नहीं बन पाता है, ठीक है।
तो ये जो इनका जॉब जो होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, पब्लिक सामने होता है, सब चीज़ जो है जो होता है। अब देखिए तो ये सब चीज़ें जो है इनको ज़्यादा रिकॉग्नाइज की जाती है, ज़्यादा लोग जानते हैं, ठीक है। तो इस कारण जो है प्रीफिक्स का वैल्यू बढ़ जाता है। और क्या कहते हैं, इनके अंदर पावर होती है कि आप प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, दवाइयों पर्चे लिख सकते हैं, ठीक है, चाहे एमबीबीएस हो चाहे बीडीएस हो। अभी मैं एलोपैथी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, चाहे एमबीबीएस हो चाहे बीडीएस हो, ठीक है। तो इनको जो है ज़्यादा रिकॉग्नाइज करते हैं लोग, ज़्यादा आइडेंटिफाई करते हैं, ज़्यादा पहचानते हैं, ज़्यादा वो होती है, वैल्यू होती है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो ये जो है आप एक्सरे, एक्सरे के में भी हेड हो सकते हो, वो कोर्स का स्पेशलाइजेशन कर लो एमडी में, ठीक है, फिर रेडियोलॉजी कर लो, माइक्रोबायोलॉजी कर लो, ठीक है, तो उसके आप हेड हो सकते हो, ठीक है। पर इस कोर्स में अभी तक ऐसा कोई चीज़ जो है बड़ा भारी भरकम चीज़ नहीं मिला है जिसके कारण इनको रिकॉग्नाइज किया जैसा कि कंपलसरी हो, ठीक है। जैसे कि मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ में भी आएगा। जैसे कि मान लीजिए कि कोई सर्जरी होने वाली है, ठीक है, सर्जरी होने वाली है, सर्जरी कौन करेगा? एक सर्जन करेगा जो एमएस होगा। अब कोई भी सर्जन हो सकता है, किसी चीज़ की सर्जरी हो सकती है, ठीक है, चाहे क्या नाम है कि आपका गाल ब्लेडर का हो सकता है, प्रोस्टेट का हो सकता है, जनरल सर्जन हो सकता है, चाहे कॉस्मेटिक सर्जन हो सकता है, कोई भी सर्जरी हो सकती है। तो उनको जो है एक प्रोटोकॉल पूरा करना होता है, उस प्रोटोकॉल को नहीं पूरा करेंगे तो इनकी डिग्री पे आँच आ सकती है, इनको जो है भारी भरकम जुर्माना देना पड़ सकता है, इनको जो है जेल भी हो सकती है। उनको जो है इसके लिए एक एनेस्थीसिया, जो एमडी एनेस्थीसिया होगा, ठीक है, उसको बुलाना होगा, वही एनेस्थीसिया जो है उनको इंजेक्ट करेगा, उनको जो है बेहोश करेगा, ठीक है, जनरल एनेस्थीसिया उनमें डालेगा तो जाके बेहोश होंगे, और जब तक सर्जरी चलेगी तब तक वो सामने बैठा रहेगा, वो उसका चार्ज करता है अपने आसपास। ये प्रोटोकॉल है, एक पावर है, ठीक है। तो एनएमसी के द्वारा ये पावर बनाया गया है कि आपको कंपलसरी है, और यदि आप ऐसा नहीं करते हो तो आपको सजा मिलेगी, ठीक है। तो ऐसा कुछ इनके पास भारी भरकम पावर देखने को नहीं मिलता है कि कंपलसरी हो कि एक जो है सर्जन है या एक फिजिशियन है, उसके पास एक Pharm D होल्डर्स होना चाहिए जो उसके प्रिस्क्रिप्शन को चेक कर सके कि जो आप कहीं गलती की हो, कोई भी प्रिस्क्रिप्शन ऑडिट करना हो, या किसी भी आपको रिलेटेड मेडिकल रिलेटेड एडवाइस लेनी हो, या फिर पेशेंट से डायरेक्ट इंटरेक्ट करना हो, या पेशेंट के लिए कोई पावर कर दिया हो कि तेरह एलिमेंट है, चौदह एलिमेंट आपको मिला हुआ, आपने इतनी पढ़ाई की है, तो आप प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं और आप फिजिशियन को भी एडवाइस दीजिए और पेशेंट को भी एडवाइस दीजिए। ये सारी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती हैं। सबसे बड़ा ड्रॉबैक था अमेंडमेंट 2021 के आने के बाद भी, और इस अमेंडमेंट में और सारी कमियां थी जो कि अभी तक सुधारी नहीं गई हैं। कोई भी इसका जो है वो नहीं, स्टेप नहीं है कि क्लिनिकल pharmacist के pharmacist के बाद कौन सा स्टेप आपको मिलेगा, कौन सा क्या नाम है, कितने आप हाइट तक जाएंगे, अंतिम आपकी सैलरी कितनी रहेगी, ठीक है, आपको कहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाएगा। कोई भी अभी गवर्नमेंट वैकेंसी जो एम्स जिपमर जैसे कॉलेजों में नहीं निकली है, तो ये सारी चीज़ें कमियां आपको देखने को मिलती हैं। तो जब तक ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी, कोई पावर स्टेबलाइज नहीं किया जाएगा, तब तक जो है।
ज़्यादा मतलब नहीं बनता है। आप समझ गए होंगे, मैंने डिटेल में इस चीज़ को समझाया आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। फिर चौथा जो है आपका क्या है, चौथा जो है इसमें कि हर हॉस्पिटल में अभी तक कंपलसरी नहीं किया जा चुका है। देखिए मैं आपको बता दूं कि हॉस्पिटल्स भी जो होते हैं कई कैटेगरी के होते हैं, लेवल एक, दो, तीन, चार मान लो। तो लेवल एक मेडिकल कॉलेज हो गया, एक सामुदायिक सी एच सी हो गया, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिस, ठीक है, जिला जो चिकित्सालय होता है, ठीक है, एक होता है पी एच सी होता है, ठीक है। तो ये सारी हॉस्पिटल है। तो अब देखिए प्रिस्क्रिप्शन ऑडिट करना है, प्रिस्क्रिप्शन चेंजिंग करनी है, ठीक है, या कहते हैं कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का आइडेंटिफाई करना है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं आपको मेडिकल कॉलेज में देखने को मिलती हैं। पर अब जो है पीएचसी और सीएचसी पे क्या काम है, और सबसे अधिक यही है। तो यहाँ पर आप कुछ काम करिए, इनको रिकॉग्नाइज करिए, इनकी एलिजिबिलिटी, इनकी क्राइटेरिया को बढ़ाइए, ठीक है। अब वहां पर जाकर प्रिस्क्रिप्शन ऑडिट थोड़ा करेगा, वहां पे दस दवाई है, दस दवाई थोड़ा लिखेगा, बस देखेगा। तो वहां पर आप इनके पावर को कुछ बढ़ाइए, ऐसा कुछ करिए जिसके कारण कि इनको आइडेंटिफाई किया जा सके। इसके बाद जो इनकी वैल्यू बढ़ाई जा सकेगी, जैसे आप आयुष का बढ़ा रहे हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें इनको रिकॉग्नाइज करती हैं और ये सब चीज़ें कमियां आपको देखने को मिलती हैं, जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं और इसमें सुधार की बहुत ज़्यादा जरूरत है। और देखते हैं अभी तो आने वाले समय में इस कोर्स में क्या चेंजिंग होती है। पर हाँ दोस्तों, इतनी निगेटिव के बाद भी इस कोर्स ने और इस कोर्स के अंदर रहने वाले जितने भी डॉक्टर्स हैं, Pharm D डॉक्टर्स हैं, उन्होंने अपने आप को स्टेबलाइज किया है, स्टेबलाइज किया है और वो जो है बड़े-बड़े पदों पे धीरे-धीरे बैठ रहे हैं। मैंने खुद जो है ऐसे Pharm Ds को देखे हैं जिन्होंने अपने दम पे जो है आज हॉस्पिटल की कार्यभार को भी संभाल रहे हैं और गवर्नमेंट सेक्टरों में भी अपने नाम का नवाब बनवा रहे हैं, ठीक है। और बहुत सारे जो एग्जाम होते हैं फॉरेन के, उसको भी पास आउट करते हैं, चाहे बीपीएस का एग्जाम हो चाहे कोई भी हो, बोर्ड ऑफ pharmacy स्पेशलाइजेशन। तो धीरे धीरे जो ये ग्लोबल सब्जेक्ट है ये धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और इसमें जो है बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। बहुत सारी fellowship प्रोग्राम भी है, बहुत सारे वीडियो मैं बना चुका हूँ, ये वीडियो मैं बनाना शुरू करूँगा दो तीन घंटे का बन जाएगा, तो मुझे ज़्यादा बढ़ा बढ़ाना नहीं है, ठीक है। मुझे बस कोशिश करनी थी कि आपको ऐसा बनाऊँ जो आपको एक फिट बैठे और आपको जो है इस Pharm D doctor of pharmacy related चीज़ें समझ में आए कि कितना क्लिनिकल एक्सपोजर है। हाँ, एक चीज़ मैं और बता देता हूँ कि इनके जॉब जो होते हैं आपको इंडस्ट्री में भी देखने को मिल जाते हैं। जितने भी कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं, वहाँ पर भी आपको इनके जॉब देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है और बहुत ज़्यादा रिकॉग्नाइज किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब देखना ये है कि इन द फ्यूचर क्या चेंजिंग की जाती है और क्लिनिकल, ये क्लिनिकल pharmacist हैं, ठीक है, तो इसको कितना क्लिनिकली वैल्यू दी जाती है और क्या कहते हैं गवर्नमेंट कितना इनको रिकॉग्नाइज करती है। कोविड में अभी तक तो इसका यूज नहीं हुआ, अब देखते हैं आगे वाले समय में कितना इसका, जैसे नर्सिंग का यूज किया जा रहा है वैसे pharmacy में इस फील्ड का यूज किया जाएगा, ठीक है। ये सबसे बड़ी बात चैलेंजिंग हो जाती है हमारे लिए और ये सब चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली इफेक्ट करती हैं। तो टेन प्लस टू स्टूडेंट आपको इतना समझ में आ गया होगा कि जो मैंने आपको समझाया है ये सारी चीज़ें जो कि बेसिक चीज़ें हैं। और बेटा आपको जो है ये सारी चीज़ें जो है कहीं नहीं बताई जाएंगी, ये सब चीज़ें क्या नाम है, लोग बताते ही नहीं है, कॉलेज वाले भी बताते नहीं है, सिर्फ बताएंगे ये स्कोप है वो स्कोप है, और ड्रॉबैक के नाम पे कुछ नहीं बताते आपको, ठीक है। तो ये सब चीज़ ड्रॉबैक भी आप जानिए। और क्या कहते हैं कि आगे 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 धीरे धीरे इस सीरीज में मैं रोज़ आपको कुछ ना कुछ बताता रहूँगा, कुछ ना कुछ इस फील्ड के बारे में बताता रहूँगा, जिसके कारण आपका दिमाग खुलता रहेगा और आप एक परफेक्ट टेन प्लस टू के बाद D pharm, B pharm, pharm D क्या चूज़ करना है आप चूज़ करेंगे। और मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है कहते हैं कि एम फार्म के बारे में तो मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि एम फार्म के बारे में अभी बताने का कोई मतलब नहीं है। आप बी फार्म के बारे में जानिए अभी तो ज़्यादा बढ़िया है। और एम फार्म के बारे में अभी मैं बताऊंगा कि बारह बारह स्पेशलाइज कोर्स चलते हैं, ठीक है। उसके बाद भी पीएचडी होते हैं, उनमें भी fellowship प्रोग्राम होती है, उनका भी बहुत ज़्यादा रोल है इंडस्ट्री में। तो वो सब चीज़ें जो हैं अभी मैं पेंडिंग रखूँगा, ठीक है। जो आगे वाला वीडियो जब आएगा उसके अकॉर्डिंग मैं बनाऊंगा। नेक्स्ट में जो है आप जो आ, क्या नाम है D pharm, B pharm, M pharm में तीनों में क्या आप चूज़ करें, मैं ये आपको बताऊंगा कि आप कैसे सोचें कि आपको चूज़ क्या करना है, ठीक है। तो उसके ऊपर मैं वीडियो नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा। अभी तो आप तीनों जो टेन प्लस टू के बाद डी फॉर्म और बी फॉर्म और Pharm D होता है, आप इसके बारे में थोड़ा जाने होंगे, ठीक है। आपका जो है दबी हुई जो बुद्धि होगी होगी वो खुली होगी कि आप सही में ये सब चीज़ें हैं और इसको कोई रिकॉग्नाइज नहीं किया, बस बताते हैं कि ये है वो है। चलिए ठीक है, जो चीज़ था हो गया, जो होना था हो गया, जो चीज़ होना था हो गया। अब ये बताइए हिस्ट्री से हम लोग क्या करते हैं, हिस्ट्री क्यों पढ़ाई जाती है? हिस्ट्री से ये सिर्फ पढ़ाई जाती है कि हमने जो गलतियां की हैं उसको सुधारना कैसे है, ठीक है। जो गलतियां की गई हैं उसको सुधारना कैसे है, उसको उस गलती को दोबारा हम ना करें, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है। अब चीज़ को लेकर हम बैठे हुए हैं, भाई स्कोप नहीं है, भाई ये नहीं है। देखिए एक चीज़ याद कर लीजिए, स्कोप नहीं, पहले स्किल की बात बात करिए। स्किल है तो स्कोप आप बना लेंगे, ठीक है। इंडिया है, यहाँ पे स्किल होगा तो स्कोप बना लेंगे। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे अपने आप को रिकॉग्नाइज करते हैं इस सोसाइटी में, ठीक है। तो अभी तो मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे झोला छाप हैं, तो ये बताइए झोला छाप जो है इतना इतना अच्छा कमा लेते हैं, इतना पैसा अच्छा अच्छा कमा लेते हैं, आप समझ नहीं सकते हैं कितना अच्छा अच्छा कमा लेते हैं। ऐसे ऐसे झोला छाप को मैं देखा हूँ अपनी लाइफ में। तो अलग अलग बात है, स्किल के ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए और अपने दोस्तों यारों को भी भेजिए, जिसके कारण उनका भी दिमाग जो है खुले और इस चीज़ को जाने, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। Thank you.